अजीब सी दुनिया है, अजीब से ठिकाने हैं, यहाँ लोग मिलते कम हैं, झोंकते ज़्यादा हैं, और ये बहुत बड़ी सच्चाई है इस दुनिया का। क्लास स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा पक्का, क्योंकि आपके पास हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम के लिए जो मॉक टेस्ट है, प्रैक्टिस सेट है, आप लोग success key98 के वेबसाइट पर जाकर आप टेस्ट दे सकते हैं, या फिर हमारे खुद का जो ऐप्स है, जो एप्लीकेशन है success key98 का, ये गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद भी आप एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं। 349 वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ रेलवे, एसएससी और बैंक हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट आपको दिया जाएगा और हर एग्जाम के लिए कम से कम 20 सेट दिए जाएंगे, ताकि आप एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि आप एग्जाम से पहले कितना स्कोर कर पा रहे हैं उस एग्जाम में, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी, उसके पहले क्लास का टाइमिंग आप देख लेना ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 10 January के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न जो है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला प्रश्न है वह यह है, झारखंड विधानसभा अध्यक्ष, यानी यहां पर बात कर रहा है झारखंड असेंबली के स्पीकर की। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है, उनका नाम आपको बताना है। तो इस बार झारखंड में आप सभी को पता है इलेक्शन हुआ था और वहां पर आपका पहला क्वेश्चन भी यही है। मैं अब आपको बताता हूं, पहले आपको बता दूं इसका आंसर क्या है, रविंद्रनाथ महतो, ऑप्शन नंबर है। इनको चुना गया है झारखंड असेंबली का स्पीकर यानी कि अध्यक्ष। और आज का आपका पहला प्रश्न है कि झारखंड के नए सीएम का नाम क्या है, वहां पर राज्यपाल गवर्नर क्या है, ठीक है। और राजधानी तो सभी को पता है, झारखंड की राजधानी जो है वो रांची है। लेकिन आपका आज का जो पहला प्रश्न है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर सभी को देना है। दूसरा प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने शासन प्रक्रिया में जनता की भागीदारी को मजबूत करने के लिए एक नया पोर्टल लॉन्च किया है? और ये लॉन्च किया गया है आपका हिमाचल प्रदेश की राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है, ताकि जो जनता की भागीदारी है वो मजबूत हो सके। और हिमाचल के सीएम कौन है? तो जयराम ठाकुर। और कैपिटल तो वो है आपका शिमला, शिमला और राज्यपाल बंदारू दत्तात्रेय, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आप सभी को पता है खेलो इंडिया जो तीसरा third Khelo India youth game third जो है 2020 का, ये कहां पर स्टार्ट हो गया है? तो यह स्टार्ट हो गया है आपका असम के गुवाहाटी में, आप सभी को पता है। लेकिन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 20 आधिकारिक तौर पर निम्नलिखित मुद्दों में से किसके लिए वकालत करता है? आपको बताना है कौन सा मुद्दा जो है इस बार टारगेट रहेगा इस गेम में, आपको बताना है। और वो मुद्दा सबसे इंपॉर्टेंट है, elimination of single use plastic, option number आपका डी, एंकल उपयोग प्लास्टिक का उन्मूलन। आप सभी को पता है पूरे विश्व भर में इसका विरोध हो रहा है कि प्लास्टिक वगैरह जल्दी, अ, जो है वो इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है प्लास्टिक जो है वो खत्म नहीं होता है और ये कितना हानिकारक है हमारे पृथ्वी के लिए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने गंगा सागर तीर्थयात्रियों को 5 लाख रुपए का बीमा देने का फैसला किया है? आप सभी को पता है कि बंगाल से गंगा सागर बहुत नजदीक है और जो यहाँ के बहुत सारे पूरे विश्व भर से यात्री 14 जनवरी को, यानी सकरात बोलते हैं ना, उस दिन मकर संक्रांति बोलते हैं, उस दिन जो है बहुत सारे लोग जो है वो गंगा सागर जाते हैं स्नान करने, ठीक है। अब मान लो उस समय किसी को दुर्घटना किसी के साथ हो जाता है, किसी भी तीर्थयात्री के साथ, तो 5 लाख रुपए का बीमा जो है वो पश्चिम बंगाल राज्य सरकार जो है वो देगी, ऑप्शन नंबर बी। और वेस्ट बंगाल के सीएम कौन है? तो ममता बनर्जी है। कैपिटल कोलकाता और राज्यपाल कौन है? तो वो है आपके जगदीप धनखड़, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, तमिलनाडु विधानसभा के पूर्व स्पीकर और एआईएडीएमके के वरिष्ठ नेता का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? वह तमिलनाडु विधानसभा के स्पीकर भी रह चुके हैं और एआईएडीएमके के वरिष्ठ नेता भी रह चुके हैं। उनका नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो उनका नाम है आपका पीएच पंडियान, ऑप्शन नंबर आपका ए, ठीक है। और बात चला है तमिलनाडु का, तो तमिलनाडु के सीएम कौन है? तो इडापडी के पलानीस्वामी, राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका चेन्नई, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष उड़ान इंफ्रास्ट्रक्चर सेंटर, ये क्वेश्चन भारत में पहली बार ये human space flight infrastructure centre open होने जा रहा है किसी राज्य में, तो ये क्वेश्चन अपने आप में इतिहास बन गया है। तो आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष उड़ान इंफ्रास्ट्रक्चर सेंटर जो है वो आपका कर्नाटका में खुलने जा रहा है। Option number D, India first space human space flight infrastructure centre will be established in Karnataka. और कर्नाटका के सीएम कौन है? बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर वजुभाई वाला। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका बेंगलुरु। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने हेस्टिंग इंटरनेशनल शतरंज कांग्रेस जो प्रतियोगिता है वो जीता है? आपको बताना वो भारतीय प्लेयर का नाम है क्या। तो यह टूर्नामेंट जिन्होंने जीता है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका P Mangesh Chandran, option number आपका बी। इन्होंने वह जीता क्या है? Hastings international chess congress tournament. ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, निर्भया केस कांड के खिलाफ किस अदालत ने डेथ वारंट जारी किया है? आप सभी को पता है चार दोषियों को फांसी की सजा दी गई है और ये किस कोर्ट के द्वारा सुनाया गया है निर्भया केस में? तो ये सुनाया गया है आपका पटियाला हाउस कोर्ट के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका सी। याद रहेगा ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय भारोत्तोलक को डोपिंग का दोषी पाए जाने के बाद चार साल के लिए प्रतिबंध कर दिया गया है उनके खेल पर? कौन से इंडिया के वेट लिफ्टर है जिनके उम्र चार साल का बैन लगा दिया गया है डोपिंग में पाए जाने के बाद? तो उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका option number A Sarabjit Kaur. ठीक है, याद रहेगा आप सभी को। अगला प्रश्न हमारे सामने है, Vikram Sarabhai children innovation centre किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? Vikram Sarabhai children innovation centre जो है वो किस राज्य में खोला जाएगा? तो यह खोला जाएगा आपका गुजरात में, ऑप्शन नंबर आपका डी। और गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी, राज्यपाल आचार्य देवव्रत, और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका गांधीनगर। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बोल सकती हो। यूक्रेन बोइंग सात सौ सैंतीस आठ सौ जो 8 जनवरी 2020 को किस राष्ट्र में दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसमें सभी जहाज पर सवार यात्रियों की मौत हो गई थी?
बहुत बड़ा घटना था ये, सभी जानते हैं। और ये क्रैश हुआ था आपका ऑप्शन नंबर डी ईरान में। और आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है, ईरान का मुद्रा, ईरान का राजधानी, कैपिटल करेंसी और वहां के जो राष्ट्रपति है उनका नाम आपको कमेंट कर कर बताना है कमेंट बॉक्स में। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न है, ठीक है। तो अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने शहीद अशफाकुल्ला खान चिड़ियाघर के निर्माण के लिए 234 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं? ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। और वो राज्य सरकार है आपका ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के सीएम का नाम सभी को पता है, आदित्य योगीनाथ, ठीक है, योगी आदित्यनाथ। और वहां के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल, जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुकी है गुजरात की। और उत्तर प्रदेश का राजधानी सभी को पता है क्या है, लखनऊ। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन और है, भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया है? और ये किया गया है आपका बिहार के भागलपुर में, option number C. India first turtle rehabilitation centre is setup in which city? तो वो होगा आपका भागलपुर। और भागलपुर कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है आपका बिहार में। और बिहार के सीएम कौन है? नीतीश कुमार। राजधानी पटना। और राज्यपाल कौन है? फगू चौहान, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 10 जनवरी का। और इसका पूरा का पूरा PDF जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा success key98 dot in से, या टेलीग्राम पर भी लिंक जो है वो पड़ा हुआ है। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है। चलिए।